अनाधिकृत रूप से शासकीय ऐतिहासिक मलकपुर तालाब में वाटर ट्रीटमेंट निर्माण को लेकर विरोध। नागरिक मंच के संयोजक रामेश्वर गुप्ता मिट्टी के ढेर टीले में बैठे आमरण अनशन पर। आप देख रहे हैं बुलेट रिपोर्टर, खबर मध्य प्रदेश के rewa से है। rewa के मनगवां का ऐतिहासिक मलकपुर तालाब, जो कि 130 एकड़ रकबे में मौजूद है, उस तालाब का अस्तित्व खत्म करने के लिए सरकारी और गैर सरकारी तंत्र मिलकर वैधानिक रूप से कब्जा करने की साजिश रच रहा है और पहले ही इस ऐतिहासिक तालाब के चारों तरफ से पक्के बिल्डिंग बनाकर एवं विभिन्न तरीकों से कब्जा किया जा चुका है और एक बार फिर से एमपी यूडीसी योजना अंतर्गत 20 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट को शासकीय तालाब की मेड़ को पसराकर वाटर फिल्टर ट्रीटमेंट प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है, जिसकी मंजूरी भी अधिकृत रूप से नहीं है और मनमानी तरीके से यहां पर वाटर फिल्टर ट्रीटमेंट का काम शुरू कर दिया गया है, जिसको लेकर नागरिक मंच के संयोजक एवं सीनियर सिटीजन रामेश्वर गुप्ता लल्लू नेता ने तालाब में कंस्ट्रक्शन कंपनी के द्वारा खोदे गए बड़े गड्ढे से निकले मिट्टी के ढेर के ऊपर अनिश्चितकालीन के लिए आमरण अनशन में बैठ गए हैं। नागरिक मंच के संयोजक रामेश्वर गुप्ता के द्वारा बैठे गए मिट्टी के ढेर टीले में आमरण अनशन के बाद प्रशासनिक गलियारों में हड़कंप मच गया है। अनशनकारी का आरोप है कि यह मलकपुर तालाब ऐतिहासिक है जो 130 एकड़ में फैला हुआ है, जहां पर कंस्ट्रक्शन कंपनी के द्वारा सांठगांठ करके वाटर फिल्टर ट्रीटमेंट का निर्माण किया जा रहा है, जबकि इस शासकीय भूमि तालाब पर किसी भी तरह का निर्माण कार्य नहीं किया जा सकता है और इसके लिए हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से भी आर्डर पास है कि शासकीय तालाब धरोहर को बचाए जाने के लिए किसी भी तरह का शासकीय गैर शासकीय अतिक्रमण निर्माण न किया जाए। लेकिन यहाँ पर देखा जा रहा है कि इस 20 करोड़ रुपए की लागत से वाटर ट्रीटमेंट की लाइन 12 किलोमीटर दूर से लाकर मनगवां नगर परिषद की प्रांगण स्थित मलकपुर तालाब के मेड़ को धंसाकर तालाब के अंदर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट तैयार किया जा रहा है। इस घटना को लेकर धरने में बैठे नागरिक मंच के संयोजक रामेश्वर गुप्ता विरोध पर उतर गए हैं और उन्होंने कहा है कि इस तरह की मनमानी नहीं चलने दी जाएगी और यहाँ पर पहले नहर सोन का पानी लाकर तालाब में भरा जाए और तालाब का सौंदर्यीकरण किया जाए और तालाब के अस्तित्व को बचाया जाए। लेकिन वाटर ट्रीटमेंट भवन जिस तरह से तैयार किया जा रहा है वह कतई होने नहीं दिया जाएगा और उसके लिए निरंतर विरोध जारी रहेगा।
तालाब में बाण सागर का पानी ला करके भरा जाए। केवल आश्वासन दिया गया और आज तक मलकपुर तालाब में बाण सागर नहर का पानी नहीं पहुंचाया गया।
और हम ये चाहते हैं कि मलकपुर तालाब में पानी भरने के बाद मछली पालन केंद्र यहाँ खोला जाए, तैराकी केंद्र यहाँ खोला जाए और इसका सौंदर्यीकरण किया जाए, आम निस्तार के लिए इसकी जो जो भी सुविधाएँ हैं वो सारी उपलब्ध कराई जाए। और जो ये यहाँ पर वाटर फिल्टर प्लांट बन रहा है, ये पूरी की पूरा का पूरा राष्ट्रीय धरोहर मलकपुर तालाब को ख़त्म करने का मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। जैसे कि हमारे प्रदेश के उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ला जी, जो इस समय स्वास्थ्य मंत्री भी हैं हमारे, तो वो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कई वर्षों से rewa शहर के मंत्री बन के रह गए। rewa में जो विकास हुआ, रानी तालाब का सौंदर्यीकरण किया गया, रतहरा तालाब का सौंदर्यीकरण किया गया, लेकिन rewa ज़िले में जो बड़े बड़े तालाब हैं, जैसे कि हमारा मलकपुर तालाब प्रदेश में इसका नाम है, और इसको सुखाने का प्रयास शासन और प्रशासन के द्वारा साजिश के तौर पर किया जा रहा है। प्राइवेट यहाँ पर भूमाफियाओं के द्वारा कब्जा किया गया है, सरकारी भी अतिक्रमण यहाँ पर किए गए हैं। तो मेरा मतलब ये है कि यहाँ पर 12 किलोमीटर दूर से पानी ला करके और वाटर फिल्टर प्लांट से सफाई करने के बाद पानी सप्लाई करने की बात चल रही है, जबकि यदि मलकपुर तालाब में बाण सागर का पानी भर दिया जाए तो वाटर फिल्टर पानी की ज़रूरत, प्लांट लगाने की आवश्यकता ही नहीं है। अपने आप ही यहाँ पर हैंडपंप में बोर में पानी आएगा और लोगों को आम निस्तार का भी फ़ायदा मिलेगा।
नहीं, आपका मुख्य विरोध है कि ये सरकारी तालाब में जिसको नियम विरुद्ध हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने रोक कर रखा, ऑर्डर पास किया है, किसी भी सरकारी तालाब में निर्माण न किया जाए, तो आप इसके लिए धरने में बैठे।
हाँ हाँ।
अब आप क्या कहना चाहते हैं?
हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट और माननीय सुप्रीम कोर्ट और माननीय हाई कोर्ट के निर्देशानुसार जो यहाँ पर आ, कि सारे तालाब संरक्षित किए जाएं, और जबकि उनका आदेश है कि तालाब का बंटवारा नहीं हो सकता, फिर यहाँ पर सरकारी अतिक्रमण किया जा रहा है, भूमाफियाओं के द्वारा कब्जा किया जा रहा है, ऐसा क्यों? और वाटर फिल्टर प्लांट लगा करके पूरा तालाब का नक्शा बदला जा रहा है, नष्ट किया जा रहा है।
नहीं, ये तो सरकारी काम हो रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट से राशि आई है, हैं, स्वच्छ जल के तहत जो है जो वाटर ट्रीटमेंट का यहाँ पर प्लांट लगाया जा रहा है, फिल्टर पानी, तो तो गवर्नमेंट कर रही है, तो आप क्या रोक लगाना चाहते हैं?
हमारा मतलब ये कि हमारे राष्ट्रीय धरोहर मलकपुर तालाब को नष्ट न किया जाए, सीधी बात। और यदि नष्ट करने का प्रयास किया गया तो हम यहाँ पर आमरण अनशन करके अपनी जान दे देंगे, लेकिन वाटर फिल्टर प्लांट यहाँ पर नहीं लगने देंगे।
तो आपके इस तरह का धरना चलता रहेगा?
हाँ, चलता रहेगा।
अनशनकारी के इस विरोध के बाद अन्य कई समाजसेवी संगठन भी साथ में खड़े हो गए हैं और समझा जा रहा है कि ये एक साजिश के तहत सब कुछ निर्माण एजेंसी के द्वारा अनाधिकृत रूप से यहाँ पर वाटर फिल्टर प्लांट तैयार किया जा रहा है, जबकि शासकीय तालाब जमीन पर किसी भी तरह का निर्माण कार्य नहीं किया जा सकता है। वहीं दूसरी ओर नगर परिषद भी वाटर ट्रीटमेंट प्लांट संबंधित कार्य मलकपुर तालाब स्थान पर किए जा रहे कार्य को लेकर अनभिज्ञता जाहिर की है। तालाबों का अस्तित्व बिगड़ना, पर्यावरण संरक्षण, वन संरक्षण, प्राकृतिक संसाधनों सहित पर्यावरण से संबंधित किसी भी अन्य प्रकार की व्यवस्थाओं का आकार आकृति बिगड़कर नुकसान पहुंचाया जाए, जिससे कि स्वच्छता पर्यावरण का अस्तित्व खतरे में पड़े, ऐसी स्थिति में एनजीटी को संज्ञान में लेते हुए ऐसे गलत काम को रोकना चाहिए। लेकिन यहाँ पर देखा जा रहा है कि इतने बड़े पैमाने पर ऐतिहासिक मलकपुर तालाब का अस्तित्व पर्यावरण व्यवस्था को बिगाड़ा जा रहा है और ऐसे हालात में एनजीटी के अधिकारी चुप्पी साध कर बैठे हुए हैं, जिससे साफ जाहिर होता है कि ऐसे प्रोजेक्ट को लगवाए जाने एवं तालाब का अस्तित्व बिगड़े जाने के लिए एनजीटी के अधिकारियों की मिलीभगत है। वाटर ट्रीटमेंट प्लांट को स्थापित किए जाने के लिए नगर परिषद का किसी भी तरह का कोई रोल नहीं है। इसके लिए एमपीयूडीसी काम कर रही है। जहां तक तालाब के मेड़ पर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट तैयार किए जाने की बात है तो इसके लिए नगर परिषद के द्वारा स्थान का निर्धारण नहीं किया गया है और यहां पर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट का निर्माण तालाब के मेड़ पर किए जाने के लिए किस विभाग व अधिकारी के द्वारा परमिटेड किया गया है, ये हम बता नहीं सकते हैं। बुलेट रिपोर्टर के लिए ब्यूरो रिपोर्ट rewa.
नए वीडियोस एवं ताज़ी खबरें मिलती रहें, इसके लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।